अब नेक्स्ट है अपना why is the colour of sky blue. क्या लिखा है, the molecules of air and other fine particles in atmosphere have smaller size than wavelength of visible light. हम लोग बोल रहे हैं कि जो जितने भी मॉलिक्यूल्स हवा में हैं उनका साइज क्या है, बहुत ज़्यादा छोटा है। ऐसे में क्या हो रहा है, these are more effective in scattering light of shorter wavelength than at the blue end and then the light of longer wavelength at the end of red end. दो एंड बोल सकते हैं अपने कि अगर विबजियोर को बना रहे हो तो वायलेट, इंडिगो और ब्लू, ये हमारा कौन सा एंड हो गया, ब्लू एंड। और जो ऑरेंज और रेड है ये कौन से एंड में आएँगे, इनकी वेवलेंथ क्या होगी, कम होगी, और इनकी वेवलेंथ क्या होगी, ज़्यादा होगी। ठीक है, अब इनकी वेवलेंथ अगर छोटी है तो छोटे छोटे पार्टिकल्स को क्या करेंगे, इनको स्कैटर कर सकते हैं, बट इनको स्कैटर नहीं कर सकते। ऐसे में क्या लिखा था, red light has a wavelength about 1.8 times greater than blue light. यानी ब्लू लाइट से रेड लाइट की वेवलेंथ कितनी ज़्यादा है, 1.8 टाइम्स।
One point eight
यानी पार्टिकल का साइज जब 1.8 टाइम बड़ा होगा तब जाके वो कौन सी लाइट को स्कैटर कर सकता है, red light. Thus when sunlight passes through the atmosphere, the fine particles in air scatter the blue light more strongly than red. यानी रेड के कंपैरिजन में कौन सी लाइट को ज़्यादा स्कैटर कर सकते हैं, ब्लू लाइट को। The scattered blue light enter our eyes, तो ये जो ब्लू लाइट है वो कहाँ क्या आएगी, हमारी आईज में एंटर करेगी। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि अगर अर्थ के पास एटमॉस्फेयर नहीं होता तो हमको कौन सा कलर दिखता। ये सन से लाइट आ रही है और ये एटमॉस्फेयर की वजह से क्या हो रही है, स्कैटर हो रही है। अब हम बोल रहे हैं कि एटमॉस्फेयर है ही नहीं, तो ऐसे में हमको, हाँ अरे मान लो कि अगर नहीं हो रहा ऐसा तो क्या होगा,
नहीं नहीं बचा
White light.
White तो तब दिखता ना जब वो टकरा के रिफ्लेक्ट करता है, एटमॉस्फेयर रिफ्लेक्ट थोड़ी करता है।
जो ओरिजिनल है
तो कैसा दिखेगा, जैसा रात में दिखता है, डार्क ब्लैक।
डार्क
सिर्फ सन की लाइट आई तो सन दिखेगा हमको, और सन अभी हमको कैसा दिखता है, येलो। तो वहाँ पे कैसा दिखता है, वाइट। क्योंकि सारी की सारी लाइट कैसी है, वाइट है। स्कैटरिंग की वजह से वो कैसा दिखता है हमको, येलो दिखता है। और एटमॉस्फेयर में जो पार्टिकल्स है वो लाइट को स्कैटर करे, इसलिए एटमॉस्फेयर की जो लाइट है वो हमको कैसे दिखती है, ब्लू। क्योंकि वो कौन सी लाइट को स्कैटर करे ज़्यादातर, ब्लू लाइट को। एक और रीज़न है इसमें, अगर तुम लोग को थोड़ा सा और थोड़ा सा आर्ग्यू करना चाहो इस टॉपिक पे तो ये कर सकते हो कि फिलहाल अपने बोल रहे हैं कि स्काई कैसे कलर का दिख रहा है, ब्लू कलर का, लेकिन शाम के टाइम कैसा दिखता है, ऑरेंज देखा है, रेडिश देखा है, पिंक तो कभी नहीं देखा मैंने। चलो अब मैं तुमको क्या बोल रहा हूँ कि दोपहर के टाइम पे हमको स्काई कैसा दिख रहा है, ब्लू, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या, सन से यहाँ से लाइट आएगी, वो यहाँ एटमॉस्फेयर में क्या होगी, स्कैटर होगी, और स्कैटर होने के बाद हमारे अर्थ पे पहुंचेगी। तो यहाँ पे जितना डिस्टेंस को कवर करना पड़ रहा है वो डिस्टेंस देखो, इतने डिस्टेंस में वो कौन से कलर को स्कैटर कर पा रहा है, सिर्फ ब्लू कलर को। बट वही सन अगर यहाँ पे या यहाँ पे हो, अगर मान के चलो यहाँ पे है सन और ऑब्जर्वर यहाँ पे है, अब यहाँ से जो लाइट आएगी वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है,
बहुत
इसके कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है। इतने डिस्टेंस में कौन सा कलर स्कैटर हो चुका है, इतने तो स्कैटर हो गए इतने में ही ना, तो इतने डिस्टेंस में ये ब्लू स्कैटर हो चुका है। अब बचा कौन सा?
Green,
green, yellow, orange, red. मान के चलो यहाँ तक आने में ग्रीन भी स्कैटर हो गया, अब क्या बचा?
yellow, orange, red.
तो जब हमारी आँख तक पहुंचेगा तो कौन से कलर पहुँच रहे होंगे? येलो, ऑरेंज और इसके लिए हमको शाम के टाइम सन कैसा दिखता है? हरा नहीं दिखता ना, स्कैटर हो गया वो बीच में ही दिखता होगा, पता नहीं, लेकिन मेजोरिटी केसेस में जो हरा कलर है उसको ज़्यादातर ओवर शेडो कौन से कलर कर जा रहे हैं? वायलेट, ऑरेंज और रेड उसको ओवर शेडो कर जाते हैं, क्योंकि इनकी वेवलेंथ ज़्यादा तो ज़्यादा ये दिखते हैं फिर। तो क्लियर हुआ कि इस वजह से जब यहाँ पे वेवलेंथ ज़्यादा को ट्रैवल करनी पड़े तो ऑटोमेटिकली क्या हो रहा है, ये सारे कलर क्या हो रहा है, स्कैटर हो जा रहे हैं। तो लास्ट में कौन सा कलर दिखेंगे हमको? ऑरेंज, येलो और रेड। इस वजह से हमको शाम के टाइम पे आसमान कैसा दिखता है? हल्का सा रेडिश या ऑरेंज कलर का। क्लियर हो गई ये चीज़?